दोस्तों, एक बार फिर से आपका हमारे YouTube channel में स्वागत है। आज की वीडियो में हम आपको मृत्यु के बाद शव को अकेला क्यों नहीं छोड़ा जाता, मृत्यु के तुरंत बाद अंतिम संस्कार क्यों नहीं किया जाता, यह सब बताने वाले हैं। तो आज की वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जल्दी से आज की इस महत्वपूर्ण वीडियो को शुरू करते हैं। गीता में कहा गया है कि जन्म और मृत्यु निश्चित है। हिंदू धर्म में मान्यता है कि मौत हर चीज का अंत नहीं है। आत्मा अनादि है, उसका कोई क्षय नहीं है। देहांत के बाद ही शरीर समाप्त हो जाता है। आत्मा एक शरीर से दूसरे शरीर में प्रवेश कर जाती है। इसलिए हिंदू धर्म में मृत्यु के बाद कर्मकांड किए जाते हैं। मृतक के परिजनों को कई नियमों का पालन करना पड़ता है। मृत्यु के तुरंत बाद अंतिम संस्कार नहीं किया था। वहीं शव को अकेला छोड़कर कोई कहीं नहीं जाता है। शव को अकेला क्यों छोड़ा नहीं जाता? शास्त्रों के अनुसार सूर्यास्त के बाद अंतिम संस्कार नहीं किया जा सकता है। गरुड़ पुराण के अनुसार यदि शव को अकेला छोड़ दिया जाए तो उसमें से बदबू आने लगती है। वहीं पुराण भी कहते हैं कि उसमें बुरी आत्माएं प्रवेश कर सकती हैं। इस कारण अंतिम संस्कार तक शव को अकेला नहीं छोड़ा जाता है। मृत्यु के तुरंत बाद अंतिम संस्कार क्यों नहीं किया जाता? मृत्यु के तुरंत बाद अंतिम संस्कार नहीं किया जाता है। शास्त्रों के अनुसार जब तक मृतक का शरीर पूरी तरह से शांत नहीं हो जाता तब तक दाह संस्कार नहीं करना चाहिए। इसके अलावा मृतक के परिजन अंतिम दर्शन करना होता है। बुरी आत्माएं प्रवेश कर सकती हैं। गरुड़ पुराण के अनुसार मृत शरीर को अकेला छोड़कर जाने से दुष्ट आत्मा मृतक के शरीर में प्रवेश कर सकती है। इससे मृतक के शरीर बल्कि परिजनों को खतरा हो सकता है। वहीं मृत शरीर में हानिकारक बैक्टीरिया तेजी से फैलने लगते हैं। इसलिए मृत शरीर के पास कोई होना चाहिए जो बैक्टीरिया को मारने के लिए अगरबत्ती जलता रहे। अंत में एक ही बात कहूंगा, जिसने जन्म लिया है उसको मरना है। कमेंट में जय श्री राम लिखकर भगवान का आधार जरूर करें। हम आपको मिलते हैं एक और नई सच्ची कहानी के साथ। जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम, जय श्री राम।